हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाया हूँ ICSE class 10th से चैप्टर नंबर सेकंड जो कि फोर्स है, फोर्स का चैप्टर है। इसके प्रीवियस वन वीडियो में मैंने फोर्स को आ, के बारे में आपको बता दिया है कि फोर्स होता क्या है और उसके एसआई यूनिट होती क्या है, सीजीएस में उसकी यूनिट है क्या, ठीक है। आज हम बात करेंगे कि इसके अगर कंपोनेंट्स, कंपोनेंट्स का मतलब अगर आज हम फॉर्मूले की बात करते हैं W equals to F S cos theta, असल में ये आता कैसे है और ये आ, किस किस एंगल पे ये कॉस थीटा असल में है क्या, इसके बारे में आज हम डिस्कस करते हैं। चलिए मैंने पहले ही यहाँ पे इसके नोट्स बना दिए हैं, मैं आपको इसके थ्रू समझाऊंगा। देखिए इस ये W equals to F S cos theta असल में है क्या। W तो यहाँ पे फोर्स है, सॉरी W यहाँ पे work है, F यहाँ पे फोर्स है, S, S यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। और जो कॉस थीटा है वो एंगल है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, मैं क्या कह रहा हूँ, जो ये थीटा डिनोट कर रहा है ये डिनोट कर रहा है angle between force and displacement, ठीक है। फिर से सुन लीजिए, जो पिछले वाली वीडियो थी उसमें जो फोर्स था वो दो, यानी कि work दो चीज़ों पे डिपेंड कर रहा था। किस पे डिपेंड कर रहा था? फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का प्रोडक्ट जो था वो work कहलाता था। लेकिन यहाँ पे एक कंपोनेंट और जुड़ गया है, वो है कॉस थीटा। अब देखते हैं कि कॉस थीटा असल में है क्या, ठीक है। कॉस थीटा जो है वो एंगल बिटवीन क्या है, मैंने कहा ना कॉस थीटा जो एंगल है वो बिटवीन होगा किसके, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के। चलिए देखते हैं फिर। अब यहाँ पे ये मैंने आपका एक डायग्राम बना रखा है, मैं इसको आपको समझाता हूँ। देखिए क्या है, आपने एक मान लीजिए ये कोई ऑब्जेक्ट था, ठीक है, आपको किसी इंक्लाइन प्लेन पे, मान लीजिए इस ऐसा ये तिरछा प्लेन था जो कि हल्का सा टिल्ट कर रहा था, यानी कि जिसमें स्लोप था, आपने इसको फोर्स, आपने इसमें फोर्स लगाया और ये फोर्स लगाने के बाद इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पे पहुंचा दिया फोर्स अप्लाइड करने के बाद, ठीक है, समझ में आई बात। तो ये जो सरफेस था और कहने का मतलब जो डिस्प्लेसमेंट है, जो फोर्स आपने अप्लाइड किया है, तो इसके बीच में ये मान लीजिए कितना एंगल क्रिएट कर रहा था, थीटा एंगल क्रिएट कर रहा था। बात समझ में आई या नहीं आई? तो मुझे क्या निकालना है, ये डिस्प्लेसमेंट निकालना है, ये वाला, ये वाला डिस्प्लेसमेंट, ये जो मैं बात कर रहा हूँ ए बी, ठीक है। तो work की डेफिनेशन क्या है, work इक्वल टू होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। समझ में आई बात? work क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है, ठीक है। तो मुझे ये डिस्टेंस निकालनी है आपकी, ठीक है। एसी वाली डिस्टेंस को मैंने एस से डिनोट कर रखा है, ठीक है। आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है, ठीक हो गया। तो ये होता है साइन, ये होता है कॉस और ये होता है टेन। तो बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो ये बेस है और ये हाइपोटेनियस, मुझे ये चाहिए डिस्प्लेसमेंट में ये वाली वैल्यू, समझ में आई बात। तो क्या करता हूं मैं, लगा देता हूं इसमें, ये देखिए ये है मेरे पास हाइपोटेनियस, ठीक है, ये है परपेंडिकुलर और ये है बेस, ठीक है। तो मुझे ये अलोंग ये डिस्टेंस चाहिए ए बी, तो मैं कैसे निकालूंगा, देखिए work इक्वल्स टू क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट ये वाली लूंगा, मैंने फिर बोला है, तो मैंने क्या करा, फोर्स ये रहा, फोर्स की जगह फोर्स ये रखा। अब मैं कॉस थीटा निकाल रहा हूँ। कॉस थीटा आपके पास क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, क्योंकि यह राइट एंगल ट्राइंगल में जो सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है वो हाइपोटेनियस होती है। ये एंगल आपके पास 90 डिग्री है, ये बेस है और ये परपेंडिकुलर। मैंने इसका शॉर्ट डायग्राम यहाँ पे बना दिया। देखिए ये रहा आपके पास एसी, ठीक हो गया, ये एसी है, इसको मैंने क्या लिख दिया, ये हाइपोटेनियस हो गया, ये आपके पास क्या है, हाइपोटेनियस है, ये परपेंडिकुलर है और ये बेस है। तो कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस कितना है मेरे पास, ए बी, ये रहा मेरे पास जिसकी मुझे वैल्यू निकालनी है। हाइपोटेनियस कितना है, एस है। अब आप कहेंगे सर इसमें आपने साइन क्यों नहीं लिया, क्योंकि साइन परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, मुझे ये वैल्यू नहीं चाहिए, मुझे ये वाली वैल्यू चाहिए, ठीक है। बात समझ में आई या नहीं आई? तो ठीक है, कॉस थीटा इक्वल टू क्या हो गया, ए बी, ये रहा A B base upon hypotenuse, ये हो गया एस। अब मैं इसको इधर मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो इधर मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये क्या आ जाएगा, ए बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए फिर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा है। कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, base upon hypotenuse, base upon hypotenuse. तो cos theta equal to base मेरे पास कितना है, बेस को मैं लिख देता हूँ ए बी, हाइपोटेनियस मेरे पास कितना हो गया एस। अगर आप इसको इधर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाएगा, A B equal to S cos theta. तो ए बी की वैल्यू क्या आ गई, एस कॉस थीटा। तो मैंने ए बी की वैल्यू यहाँ पे रख दी, यहाँ पे रख दी। यानी कि अब work डन किस किस चीज पे डिपेंड कर रहा है, देखो मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स, डिस्प्लेसमेंट और angle between, angle between force and displacement. ये जो कॉस थी, ये थीटा है, ये थीटा किस पे डिनोट कर रहा है, ये थीटा डिनोट कर रहा है फो-, अ, क्या कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट और फोर्स के बीच में। समझ में आई बात, डिस्प्लेसमेंट और फोर्स के बीच में। तो ये मैंने इसका फॉर्मूला आप निकाल दिया, W इक्वल्स टू क्या हो गया, एफ एस कॉस थीटा। अब देखते हैं कि, अ, जो इसकी तीन कंडीशन है। मान लो मैं जहां से फोर्स अप्लाइड कर रहा हूं और जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है अगर वो सेम डायरेक्शन में है, सेम डायरेक्शन में मतलब एक ही डायरेक्शन में है, सेम डायरेक्शन, मान लीजिए यहां से मैं किसी खींच रहा हूं या यहां से मैं फोर्स अप्लाइड कर रहा हूं, फोर्स भी इधर ही को अप्लाइड हो रहा है और डिस्प्लेसमेंट भी इसी डायरेक्शन में जा रही है। तो यानी कि कहने का मतलब अगर मान लीजिए जैसे ये कोई ऑब्जेक्ट था, मैंने इस पर एक थ्रेड लगाया या यहाँ से फोर्स लगाया और, उम, क्या कहते हैं मैं इसको इधर की ओर खींच रहा हूँ ऐसे करके, समझ में आई बात। तो फोर्स तो मैं इधर ही की ओर अप्लाइड कर रहा हूँ और डिस्प्लेसमेंट भी कहाँ की हो रही है, इधर ही की ओर हो रही है। या आप यहाँ से अप्लाइड कीजिए, फोर्स यहाँ से अप्लाइड कर रहा हूँ और डिस्प्लेसमेंट भी इधर ही हो रही है, तो थीटा कितना बन रहा है, जीरो डिग्री ही तो बन रहा है, ठीक हो गया। तो एक बात याद रखिएगा, कॉस थीटा की वैल्यू जो होती है ये आपको याद रखनी पड़ेगी, नाइन, अ, कॉस नाइन, अ, जीरो की डिग्री की वैल्यू होती है वन, ठीक है। ये हमने क्या कहते हैं क्लास नाइन्थ में भी करे हैं अगर आपको याद हो, ठीक है। तो अभी आप इसको याद रख लीजिए, कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होगी, वन होगी, ठीक है, समझ में आई बात। तो मैं क्या रखता हूँ यहाँ पे थीटा की वैल्यू क्या रख देता हूँ, जीरो रख देता हूँ। तो कॉस थीटा की वैल्यू, अ, कॉस जीरो की वैल्यू कितनी हो गई, वन हो गई। तो यहाँ पे रख देते हैं W इक्वल्स टू क्या हो गया, कॉस थीटा। कॉस थीटा की वैल्यू मैंने आपको बता दी वन, तो फॉर्मूला क्या है, W equals to F S. कब, जब सेम डायरेक्शन में work डन हो, यानी कि जिस डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में फोर्स लगाया जा रहा है, जिस डायरेक्शन में फोर्स लगाया जा रहा है उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो work डन हमेशा कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। work, work डन कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। समझ में आई बात? ये, ये फॉर्मूला कब लगेगा, जब आपके पास एंगल की कंडीशन बन रही हो। ये फॉर्मूला कब लगेगा, जब आपके पास एंगल की कंडीशन बन रही है। तो केस फर्स्ट हो गया। अब देखते हैं, अगर मान लीजिए कहीं फ्री फॉल हो रहा है, ये ए-, एक की एक कंडीशन और है जब work डन नेगेटिव होता है। सुनिए, मैंने किसी छत के हाइट से एक बॉल लिया और उसको छोड़ दिया, ठीक हो गया, तो उसका कुछ ना कुछ वेट है, मास है, मास, मास है, और उसमें वो खुद, अ, क्या करने लगेगी, फ्री फॉल होने लगेगा, यानी कि थोड़ी देर बाद छत से गिरती हुई, अ, यानी कि जो भी सरफेस है वहां पहुंच जाएगी। तो इसको किसने खींचा, इसको ग्रेविटी ने खींचा। ग्रेविटी जो, अ, यूनिवर-, अ, क्या कहते हैं, जी काम कर रहा है, ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन काम कर रहा है, वो खुद ब खुद इस, इसको क्या करेगा, खींचेगा। यानी कि कहने का मतलब है अगर आपने फ्री फॉल करा, फ्री फॉल के केस में क्या हुआ, फोर्स कहाँ लगा, डाउनवर्ड लगा, क्योंकि ग्रेविटी क्या कर रही है, इसको खुद ब खुद खींच रही है, तो फोर्स भी इधर ही की ओर लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट भी क्या हो रहा है, इधर ही की ओर लग रहा है। जब फ्री फॉल की कंडीशन होगी, मेरी बात ध्यान सुनिए, ये, ये क्वेश्चन बोर्ड में बहुत बार पूछा गया है कि जब ऑब्जेक्ट में फ्री फॉल हो रहा है, यानी कि कहने का मतलब किसी हाइट से आपने किसी ऑब्जेक्ट को छोड़ दिया, तो उस केस में work डन कैसा होगा बताइए, पॉजिटिव है। देखिए अब डायरेक्शन जो डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट है वो भी क्या है, पॉजिटिव है, डिस्प्लेसमेंट भी क्या है, पॉजिटिव है, अ, सेम डायरेक्शन है, मतलब कहने का मतलब है सेम डायरेक्शन है और फोर्स भी क्या हो रहा है, सेम डायरेक्शन में ही लग रहा है, क्योंकि अर्थ खींच रही है ना, तो कहने का मतलब है तो work डन कैसा हो जाएगा, work डन कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि दोनों की डायरेक्शन क्या है, सेम है। ठीक है, तो ये फ्री फॉल का एक इसका नेगेटिव work डन का भी एग्जाम्पल है, अभी बताऊंगा मैं इसके बाद। ठीक है, अब देखिए केस सेकंड, अब ये केस सेकंड बड़ा इंपॉर्टेंट है। केस सेकंड है अगर थीटा क्या हो जाए, 90 डिग्री हो जाए, कितना डिग्री हो जाए, 90 डिग्री। अब ये 90 डिग्री को हम कैसे समझेंगे, जैसे मान लीजिए ये कोई ऑब्जेक्ट है, आप इसमें बिल्कुल परपेंडिकुलर फोर्स लगाइए। परपेंडिकुलर फोर्स का कहने का मतलब, जैसे मान लीजिए ये पेन है, मैं इसके ठीक ऊपर से परपेंडिकुलर फोर्स लगाऊं, तो क्या इसमें बिल्कुल बिल्कुल परपेंडिकुलर, जैसे ये बुक है तो इसमें एकदम परपेंडिकुलर फोर्स लगाइए, तो क्या आपका, आपके पास डिस्प्लेसमेंट होगा, डिस्प्लेसमेंट होगा। देखिए अगर आपने क्या कर दिया, इन दोनों के बीच में डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट और फोर्स के बीच में 90 डिग्री का एंगल है। मेरी बात ध्यान समझिए, अगर मान लीजिए ये पेन है, जैसे मैं इधर से फोर्स लगा रहा हूं, इधर से फोर्स लगा रहा हूं, तो डिस्प्लेसमेंट कहां की ओर हो रहा है, इस डायरेक्शन में हो रहा है। लेकिन अगर मैं इसमें परपेंडिकुलर फोर्स लगा दूं बिल्कुल ऐसे करके, तो क्या डिस्प्लेसमेंट होगा? आप लगा के देखिए फोर्स, कहीं को आपको डिस्प्लेसमेंट दिख रहा है क्या, परपेंडिकुलर फोर्स? तो परपेंडिकुलर फोर्स के केस में क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट और फोर्स के बीच में एस और एस और एफ के बीच में कितना डिग्री का एंगल बनेगा, 90 डिग्री का एंगल बनेगा। तो यहां याद रखिएगा कॉस थीटा की, कॉस 90 की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो रखिए इसको अभी एक एग्जांपल से और समझाऊंगा। W equals to F S cos theta, तो ये क्या हो जाएगा, कॉस 90 की वैल्यू जीरो, तो work डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसका एक सिंपल सा एग्जाम्पल, मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट किसी सर्कुलर पाथ में घूम रहा है, जैसे ये बुक में आपके दिया हुआ है, मान लीजिए सन फोकस पे है और सारे प्लेनेट क्या कर रहे हैं, उसके अराउंड मूव कर रहे हैं। तो ये कह रहा है, ये कह रहा है कि work डन जीरो हो रहा है। work डन कैसे जीरो हो रहा है? देखिए ये जो लगाएगा सेंटीपिटल फोर्स, एक सेंट्रीफ्यूगल होता है जो बाहर की ओर लगता है और एक सेंटीपिटल होता है जो अंदर की ओर लग रहा है, जिसे हम इससे प्रीवियस वन वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। ये ट्रू फोर्स है और जो जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है वो फेक फोर्स है, ठीक हो गया। तो ये रहा, देखिए ये अब ये जो सेंटीपिटल फोर्स लगेगा ये अंदर की ओर लगेगा और डिस्प्लेसमेंट कहाँ की हो रही है, बाहर की ओर हो रही है, बाहर की ओर हो रही है ना, समझ में आई बात। यानी कि कहने का मतलब क्या है, घूमता इसी रहा है, ये रहा, तो इन दोनों के बीच में कितना डिग्री एंगल बन रहा है, 90 डिग्री एंगल बन रहा है। तो जब भी, जब भी आ, कहने का मतलब है कि ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ में घूमे, सेमी सर्कुलर पाथ में घूमे, या कहने का मतलब क्वार्टर, अगर ये ऐसे वन फोर्थ पार्ट में घूमे या थ्री फोर्थ पार्ट में घूमे, समझ में आई बात, ये समझ रही होंगे, समझ रहे होंगे आप बात, क्योंकि ये इधर की ओर मूव, मतलब डिस्प्लेसमेंट तो इधर की ओर हो रहा है, लेकिन जो फोर्स लग रहा है वो कहाँ की ओर लग रहा है, सेंटर की ओर लग रहा है। तो दोनों के बीच में कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। तो 90 डिग्री का एंगल बनेगा तो सेंटीपिटल फोर्स होगा, तो यानी कि work डन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। मैंने आपकी आपको समझाया ना, बिल्कुल परपेंडिकुलर फोर्स लगाइए, ये देखिए परपेंडिकुलर फोर्स है, ये work डन है और डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, जीरो हो गया। समझ में आई बात, लगा के एज्यूम करके देखिए। और दूसरा केस ठीक हो गया, अगर यही चीज अगर मान लो वो कहता है कि सेमी सर्कुलर पाथ है, ठीक है, आप इसको भी सम, ऐसे भी समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए ऑब्जेक्ट यहाँ आया, यहाँ से आके फिर यहीं पे पहुंच गया, ठीक है, यहाँ यहाँ से इसने मोशन स्टार्ट किया, फिर यहाँ से यहीं पहुंच गया, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। डिस्प्लेसमेंट जीरो हुआ तो work डन भी तो जीरो हो जाएगा, या फिर ऐसे समझ लीजिए, यानी कि इसने यहाँ से मोशन स्टार्ट किया और फिर मोशन करते करते कहाँ पहुंच गया, फिर यहीं पहुंच गया, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, अगर कोई ऑब्जेक्ट जहां से मोशन करना स्टार्ट करता है वहीं आगे पहुंच जाता है तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा तो work डन भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखिए एक केस और है, ये चाहे क्वार्टर सेमी सर्कुलर पाथ में घूमे या कहने का मतलब है इस क्वाड्रेंट पार्ट में, में घूमे या थ्री फोर्थ पार्ट में घूमे, तो हमेशा work डन क्या होगा, जीरो होगा। अब देख लेते हैं एक केस, अगर मान लीजिए कोई कुली है, वो अपने ऊपर क्या ले जा रहा है, एक मान लीजिए वेट रखा हुआ है उसने, ठीक हो गया, और वो ऐसे मूव कर रहा है, कहीं आगे को मूव कर रहा है, ठीक हो गया, तो वो कहता है, ये क्वेश्चन पूछा गया ICSE में, डिस्प्लेसमेंट के सॉरी work डन क्या होगा, तो याद रखिएगा इस केस में भी work डन जीरो होगा। अब आप कहेंगे कैसे, अरे भैया कुली तो ऐसे मूव कर रहा है, लेकिन वो सामान को ऊपर या नीचे थोड़ी ना मूव कर रहा है, सामान ऊपर नीचे मूव हो रहा है क्या ऐसे करके, या अपवर्ड जाए या डाउनवर्ड जाए, तब तो क्या कहने का मतलब है कि आ, कहने का मतलब डिस्प्लेसमेंट लूंगा। अभी तो ये क्या कर रहा है, सिंपल ऐसे सरफेस, यानी कहने का मतलब आपने सामान लिया और सिंपल ऐसे मूव कर रहा है, तो इनके बीच में यानी कि ये F equals to M G और ये डिस्प्लेसमेंट के बीच में कितना डिग्री का एंगल बन रहा है, 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। मैं ऐसी बा, ऐसे बात नहीं कर रहा हूँ कि ऐसे जाते हुए ऐसे वो work डन कर रहा है, अगर वो आगे को चल रहा है ये बात नहीं कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि आ, कहने का मतलब है ऊपर या नीचे नहीं जा रहा है, ये ऑब्जेक्ट को या तो ऊपर नीचे नहीं, ऐसे नहीं खिसका रहा वो कहने का मतलब है इसके बीच में कितना एंगल बन रहा है, तो उस केस में work डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, work डन जीरो हो जाएगा। मैं फिर से मेरी बात सुनिए, मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ ऐसे जाने में, ठीक हो गया, समझ में आई बात। work डन ऊपर या नीचे जाने में पॉजिटिव होता है, और आ, कहने का मतलब क्या है, अगर अगर कहने का मतलब है सेम डायरेक्शन में ऐसे मूव कर रहा है उस केस में मैं नहीं बात कह रहा हूं, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एक केस और देख लेते हैं जो कि केस है नेगेटिव का। नेगेटिव क्या है, सुनिए मेरी बात, अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए आपने किसी बॉल को ऊपर की तरफ फेंका, ठीक है, लेकिन ऊपर की तरफ फैला, अब फेंका तो आपने एक फोर्स लगाया अपवर्ड, ऊपर की तरफ अपवर्ड फोर्स, लेकिन ग्रेविटी क्या कर रही है, इसको डाउनवर्ड खींच रही है। ग्रेविटी क्या कर रही है, डाउनवर्ड खींच रही है। समझ में आई बात? ग्रेविटी इसको कैसे खींच रही है, डाउनवर्ड खींच रही है। आई बात समझ में? तो इस केस में थीटा हो जाएगा वन एट्टी डिग्री, यानी कहने का मतलब क्या हो जाएगा, कहने का मतलब क्या है, फोर्स तो लग रहा है अपवर्ड लेकिन ग्रेविटी खींच रही है डाउनवर्ड, यानी कि कहने का मतलब, मतलब क्या है, समझ में आई बात, इक्वल या इक्वल और मतलब अपोजिट हो गया। अब देखिए सुनिए मेरा बात कैसे, negative work done by the force force of gravity. देखिए कैसे, आपने ऊपर की ओर फेंका, अब ग्रेविटी क्या कर रही है, नीचे की ओर खींचने की कोशिश कर रही है, तो दोनों की ओर, दोनों के बीच में एंगल कितना बन गया, 180 डिग्री बन गया। बना नहीं बना, क्योंकि सेम डायरेक्शन में नहीं हो रहा डिस्प्लेसमेंट, यानी कि फोर्स तो अपवर्ड लग रहा है, ग्रेविटी कहाँ की ओर खींचने की कोशिश कर रही है, नेगेटिव उल्टी डायरेक्शन में, यानी कि नीचे की ओर कर रही है। तो इस केस में, इस केस में जो थीटा हो जाएगा वो 180 डिग्री हो जाएगा, और 180 की वैल्यू कितनी होती है, नेगेटिव वन होती है। तो आपने यहाँ पे वैल्यू रखी, क्या हो गया, नेगेटिव एफ एस हो गया। ये कहने का मतलब है क्योंकि इसकी वैल्यू क्या आ गई, नेगेटिव, तो ऐसा work डन क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। कब केस में, जब फोर्स, जब एक एग्जांपल और चेंज है, मान लीजिए टग ऑफ वॉर हो रहा है कहीं पे, ठीक है, टग ऑफ वॉर होने के बाद कुछ कैंडिडेट यहाँ लगे हुए हैं, कुछ कैंडिडेट यहाँ लगे हुए हैं, ये रेड साइड वाले 200 न्यूटन का फोर्स अप्लाई कर रहे हैं और इधर वाले क्या कर रहे हैं, 100 न्यूटन का फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। तो मोशन कहाँ की ओर होगा, मोशन तो होगा इधर ही की ओर, यानी कि इधर ही की ओर खींचेगा, लेकिन कहने का मतलब है ये भी तो फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, तो फोर्स हो रहा है इधर की ओर अप्लाई, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है इधर की ओर अप्लाई। समझ में आई बात? तो कहने का मतलब क्या होगा कि जब एंगल कितना बनेगा, 180, यानी कि कहने का मतलब जब ऑब्जेक्ट को ऊपर की ओर फेंका जाएगा, ऊपर की ओर फेंका जाएगा तो वो क्या करेगा, ग्रेविटी के अगेंस्ट work करेगा, ग्रेविटी के अगेंस्ट, क्योंकि आप ऊपर की ओर फेंक रहे हैं ना, यानी कहने का मतलब क्या है, अपवर्ड फेंक रहे हैं, तो जब एंगल 180 डिग्री का बनेगा, 180 डिग्री का बनेगा, तो कहने का मतलब क्या है कि work डन क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। जब कहने का मतलब क्या है कि फ्री फॉल हो रहा था तो work डन पॉजिटिव था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my.